Assalamualaikum, welcome back to English, what's about today, our video topic is Suggestopedia Language Teaching Method, let's start the video Suggestopedia का मतलब जो है Suggestion और Pedagogy, यानि ये इन दो अलफाज से मिलकर बना है Language Teaching Method, Bulgarian psychologist George Lizanov ने 1970 में originate किया था Suggestopedia Modern Understanding पर बेस है, इसमें ये देखा जाता है कि इनसानी दमाग कैसे काम सीखता और करता है George Lizanov एक physician, psychiatrist, physiotherapist, brain physiologist और साथ में pedagogy थे उन्होंने 50 साल से ज्यादा जो है वो इस चीज़ पर सर्च की है कि इनसानी सलाईयत और harmonic development के इस तरह से अपेर हो सकती है Suggestopedia एक ऐसा natural तरीका है teaching और learning का और इसमें एक खास खिसम की communication की जाती है जिसमें love और delight महसूस होती है Students को बहुत प्यार से और comfort zone में सिखाया जाता है ताकि टीचर्स जो है वो इस method के थूँ उनकी जो जितनी भी hidden reserves हैं उनको expose कर सके Teachers समझ जाए कि इस student को कहां पे और कैसे मसते है ये method एक ऐसा safe relaxed environment create करता है जहां पर learners को comfortable feel होता है वो बहुत secure feel करते हैं इसके साथ learning activities जो हैं वो ज्यादतर group setting में की जाती हैं और बहुत enjoyable तरीके से design किया जाता है उसको Music, drama, visual imagery जैसे method को use किया जाता है ताकि learning और भी effective हो सके students के लिए ये method ज्यातर foreign language के लिए यूज किया जाता है और particularly इसमें complex topics को teach किया जाता है जो के ज्यादा time memorization और understanding में लगाते हैं जैसे के mathematics और science की subject वगारा इस type के method में student कभी भी under pressure नहीं हो सकती या कोई भी किसम की frustration उनको नहीं होती और सजिस्टोपेडिक lesson जो होते हैं उसमें students बहुत smoothly सीख जाते हैं वो ऐसे सीखते हैं जैसे उनको बचपन में सिखाया जाता था किसी किसम की homework की जरुरत नहीं होती क्योंकि जितना भी acquisition process है वो क्लास में ही किया जाता है इस method में students को target language सिखाई जाती है और उनको इसकाबल बनाया जाता है कि वो इसको असानी सीख सके Suggestopedia के कुछ key features हैं उसको discuss करते हैं सबसे पहला है comfortable environment Suggestopedia का main key feature है उसमें decorations furniture और classroom की arrangement जहां तक कि students की जो cheer है जहां पर वो बाजू रखते हैं वो जगह भी बिल्कुल soft होनी चाहिए उनको एक कूजी दरीके से बठाना चाहिए ताके वो learning uncomfortable feel ना करें Next is use of music Suggestopedia के जो method है उसमें music का इस्तेमाल बहुत जहां जरूरी है क्योंकि student को इस process के दुरान सुलाना नहीं है बलकि उनके whole brain को मतहर्रक रखने के लिए हमें music लगाना जरूरी है चाहे वो vocabulary के साथ है या फिर किसी भी dialogues के साथ है इसके बाद peripheral learning आ जाती है peripheral learning का मतलब यह है कि वो कोई teaching method जो है वो teacher center या फिर lecture center ना हो या लेक्चर डिलिवर नहीं करना टीचर ने अपने तरीके से कुछ नहीं सिखाना इसके लिए peripheral objects की बहुत सक्थ जरूरत होती है जैसे के cards हो गए postures, colors, charts, music, poetry, lighting factor और इसके साथ artistically जो चीज़ें डिजाइन की जाती है वो बहुत necessary है students की motivation के लिए तो यह होती है peripheral learning के बाद free errors आ जाता है free errors जो है teaching learning process में students से अगर कोई mistake हो जाती है तो उसको tolerate किया जाता है उसको कुछ भी नहीं कहा जाता for example अगर pronunciation में words की pronunciation में mistake हो गई है यह किसी भी dialogue में हो गई है तो students को कुछ नहीं कहा जाता इस पर सिस्ट्रोपेडिया की चार किसम की stages है जिसको study करते हैं first one is presentation presentation जो है वो एक ऐसी उस पर conduct की जाती है class में ताके students को learning में असानी है और इसका मकसद यह है कि student को relax environment प्रवाइट किया जाता है और उनके जहन में एक positivity क्रिएट की जाती है और उनको ये feel कराया जाता है कि learning बहुत ज्यादा आसान है और ये एक fun के थूँ सीख जाएंगे तो किसम के concert होते हैं first concert जिसको active concert कहते हैं जबके second concert जिसको passive review कहा जाता है तो जो first concert होता है उसमें जो presentation दी जाती है उस material को याद किया जाता है extended dialogues, vocabulary list और जो grammatical points होते हैं उस पर मुशाइदाद किया जाते है dialogues को loudly read किया जाता है dramatic sense में, rhythm के साथ, ताकि students को dialogues के थूँ असानी से समझ आए first concert को अगर असान संस में लिया जाए तो जब students को presentation का material सिखाया जा रहा था, teacher जो भी classical music के जरिये से text को read कर रही थी और कुछ musical phrases बना कर students को सिखा रही थी, तो they were active at that time first concert में जब students को text सिखाया जा रहा था, just reading कराई जा रही थी with loud music, तो इसके बाद lessonों ने इस चीज़ पर होर किया कि students जो हैं, वो सिर्फ reading कर रहे हैं, उनको translation नहीं आ रही, इसके बाद उन्होंने translation पर emphasize किया students के लिए teachers ने कुछ इस तरह से gestures तयार किये और sometime कुछ songs ताकि students को words की translation याद रहे, पहले जो था वो reading sense था, फिर उसके बाद reading के बाद translation पर translation के बाद memorization के words की memorization बहुत ज़्यादा जरूरी है, इस पर focus किया गया Now second concert is the passive review or we can say that passive concert, इस पर लज़नाओ ने देखा कि students जो हैं वो relax हैं, वो अपनी book को close कर कर बरूप music को सुनना चाहते हैं और वो सुन कर अपने text को memorize करते हैं तो ये जो बरूप music है वो 1600 से 1750 तक की सदी का था, जिसमें रेनेसा के period के classical music को arithmetic tune बनाकर background में लगाया जाता ताकि students को learning में असानी हो ये music जो है वो specially select किया जाता था कि student को एक optimum mental state पर लाया जाए और उनका जो acquisition process है, यानि learning का जो process है वो effortless हो जाए, उनको उसमें मुशकत ना करनी पड़े, सिर्फ arithmetic tune के साथ जब dialogues appear होते रहें तो ये असानी से समझते रहें और इनको memorize रहे fourth stage आ जाती है practice की, जिसमें role play, games, puzzles के through review दिया जाता है learning का Suggestopedia के objective को study करते हैं कि students को advanced conversation आनी चाहिए, उस पर उनको बूर हासल हो और इसका main मकसद ये है कि memorize ना कराया जाए, बलके अच्छे तरीके से समझाया जाए और students को इस काबल बनाया जाए, कि वो अपने problems को खुद start out कर सके अब आते हैं teacher's role की तरफ, teacher का क्या करदार है, listen के मताबक कुछ important factors हैं जो के teacher को acquire होते हैं teacher को अपना confidence show करना चाहिए, इस method के दुरान, वो well-managed हो Listen का मकसद ये है कि as a professional on one hand and a personality on the other hand यनि teacher को highly honored, credible, reliable होना चाहिए, teacher जो है उसको properly organize करना चाहिए और वो strictly observe करे teaching process की जितनी भी initial stages होती है और उसको एक संजीदा attitude रखना चाहिए session के लिए material को suggestopedic तरीके से organize करे और teacher को चाहिए कि वो अपने students के साथ love से पेश आएं sentimentally नहीं लेकिन as a human being teacher को चाहिए कि वो personally participate करके students को समझाए through games, songs या किसी भी किसम का जो classical art है उसके जरिये से अब study करते हैं कुछ ऐसे tips जो के सिजिस्टोपेडिया क्लास में अपनाई जा सकते हैं जैसे कि establish a relaxed atmosphere सिजिस्टोपेडिया में बहतरीन काम के लिए student के लिए relax और comfortable environment क्रियेट करना चाहिए और वो environment ऐसा हो कि जिसमें comfortable sitting और dim lighting का बहतरीन इंतजाम किया हो second one is use music music जो है वो एक लाजमी हिस्सा है सिजिस्टोपेडिया का learning atmosphere जो है उसको relax करने में मदद देता है music जो है वो appropriate होना चाहिए यनि lesson के मताबिक होना चाहिए ताकि जो भी नया material है उसको मतारिफ किया जा सके visual ads एक ऐसा तरीका है जिसको सिजिस्टोपेडिया क्लास में हम इस्तिमाल कर सकते हैं इससे student को समझ भी आती है और उनके जहन में वो text याद रहता है ये जो है colorful postures, diagrams और किसी भी concept को clear करने के लिए examples जो दी जाती है use role playing role playing वो होता है कि जहां पे student को practice करवाई जाती है कि जो scene आप लोगों ने अभी पढ़ा है उस तरह से react करें ताके आपको वो material याद रहे इस्त वन इस utilize group work group activities एक ऐसा तरीका है जिसमें एक student दूसरे के साथ introduction करके concept को clear करके उस work को memorize कर सकता है इस्त इस provide positive reinforcement reinforcement जो है वो सिजिस्टोपेडिया का एक बहुत important part है जो के उनकी motivation में मदद देता है इस process में student को encourage किया जाता है जो भी काम उनका successfully हो चुका हो उस पर उनको appreciate किया जाते है सिजिस्टोपेडिया के कुछ advantages की तरफ चलते हैं first one is increased motivation and enthusiasm इस method में ऐसी technique से इस्तिमाल किया जाता है ताकि student की learning enjoyable हो और वो अपनी classroom में खुशी से engaged रहें second advantage is facilitates natural learning सिजिस्टोपेडिया encourage करती है student को कि वो natural ही तरीके से सीखें conversation और activities के जरीए next is increased retention सिजिस्टोपेडिया का जो method है उस से student को मदद मिलती है कि वो ज्यादा से ज्यादा याद रख सकें यानि जो new information उनको मिली है और जो existing knowledge उनका है वो उनको सब memorize हो improved communication skills इस method के through student encourage होते हैं कि वो एक दूसरे से conversation करके अपने communication skills को strong बनाएं greater understanding of different cultures इस method के जरीए student encourage होते हैं कि वो मुखतलिफ cultures की जो study है और उनके languages हैं उसके बारे में सीख सकें अगर हम इस method के disadvantages की तरफ चलें तो सबसे पहले हमारे जहन में cost आती है सिजिस्टोपेडिया के method के लिए बहुत बड़ी amount चाहिए होती है इसके materials को prepare करने के लिए ये ना सिर्फ costly होता है स्कूल के लिए बलके teacher के लिए भी स्कूल के लिए तो cost होते हैं क्योंके material वगएरा हो गया और फिर उसकी organization, preparation लेकिन teacher के लिए भी a cost essence में होता है कि teachers को implement करना पड़ते हैं इसमें बहुत ज़दा time consume होता है time चाहिए होता है क्योंकि इस method की जितने भी materials होते हैं उनको prepare करने के लिए और फिर implementation के लिए ज्यादा time दरकार है बाकी methods की बनिजबत इसमें time consuming काफी है student engagement क्योंकि suggestopedia एक highly structured method है और इसमें बहुत ज़दा मुश्किल होता है कि तमाम students को engage रखा जाए limited topics suggestopedia एक बहुत बहुत बेहतरीन method है language learning का लेकिन ये दूसरे जो subject है उनके लिए effective नहीं हो सकता इसके एक disadvantage ये भी है कि इसमें students की initiative और creativity नहीं होती ये सारा जो learning process है teacher के तुरू authorize कराया जाता है ये भी बहुत बहुत मुश्किल है कि large comfortable chairs, dim lighting, music वगयरा सब कुछ provide किया जाए बहुत से स्कूल है जिसमें ये services available नहीं है अगर इसके conclusion की तरफ आ जाएं तो suggestopedia जो है वो एक valuable insights, power of cognition और बहुत सी techniques को create करने में मदद देता है और ये student को relaxed, comfortable और suggestible feel करवाता है इस method के through teachers को बहुत से students को face करना पड़ता है, teacher जो है वो creative smart होनी चाहिए ताकि वो different types के जो method है teaching के और skill of language चूज करके student को everything clear कर सके स्टूपीडिया language teaching method interesting होने के साथ-साथ बहुत challenging भी है ये था आज का lecture जो के सिजिस्ट्रोपीडिया language teaching method पर बेस था, मैंने अपनी तरफ से बहुत ही असान अलफाज में समझाने की कोशिश की है, एक brief description दी है इस content पर अगर वीडियो आपके लिए helpful रही है तो मुझे comment section से जरूर आगा करें और इसको अपते friends के साथ भी शेयर क and take care of yourself, see you soon, Allah Faze